मैंने ऐसे लोग देखे हैं, जो पांच महीने की प्रेग्नेंसी में अब आर्शन कराना चाहते हैं। एक काईदा होना चाहिए कि इतने समय में ही ऐसा किया जा सकता है। बात ये नहीं है कि ये बहतर है या वो, जीवन को संभालने का एक इंसानियत भरा तरीका बेहत ज़रूरी है। हार्टबीट लॉव में ये कहा गया है कि जो महीला धड़कते दिल वाले किसी भी प्राणी को मारती है या उसका अबॉर्शन करती है, वो तुरंत अपरादी के लाएगी। और ये अमेरिका जैसे विकसित तेशा कानून है और जाहिर है कुछ ऐसे मामले भी हैं जिनमें रेप की वज़े से प्रगनेंसी होती है, टीनेजर्स में प्रगनेंसी होती है और गर में पल रहे बच्चे में कम्या होती है पर फिर भी महिलाओं को उन बच्चों को जन्म द ठीक है, पर साथ ही मैं चाहता हूँ कि आप इसे एक बहतर नजरीय से देखें, इस देश में कई ऐसे लोग हैं, जिन्होंने अपनी ही बेटियों का मार दिया है, मैं विशेश रूप से बेटियों की बात कर रहा हूँ, क्योंकि लड़कों के साथ भी ऐसा होता है, क्योंकि प संख्या को अंदेखा नहीं कर सकते, संख्या इतनी बढ़ चुकी है, तो ये अधिकार कहां से आता है, क्योंकि तुम मेरी वजह से पैदा हुए हो, इसलिए तुमको वही करना होगा जो मैं चाहता हूँ, वनना मैं तुम्हें मार डालूँगा, तो इसी तरह, ये मेरी कोक ह मैं जो चाहे वो करूँगी, ऐसा नहीं हो सकता, साथ ही, एक महिला को अपनी मर्जी से, जो चाहे करने की आजादी है, पर आजादी का मतलब ये नहीं है, कि आप किसी भी हद तक ये जिमेदार हो जाएं, तो मैं कहूंगा, कि पांच-छे, ये दस, ये बारह, ये चौदा स अपतहा के भीतर, आपको बच्चे को गिरा देना चाहिए, अगर आप उसे नहीं चाहते, पर बच्चे को बढ़ने देना, मैंने ऐसे मामले देखे हैं, मैं ये विशे शुरूप से इसलिए कह रहा हूँ, क्योंकि मैंने लड़कियों को देखा है, उनके बॉइफरेंड है ये ठीक नहीं है, आपका ऐसा करना ठीक नहीं है, अगर ऐसा रेप की वज़ा से हुआ है, तो इसे रोका जा सकता है, है ना? अगर कोई दूसरी वज़ा है तो रोका जा सकता है मेरे हिसाब से हम कुछ हफ़तों की संख्या तै कर सकते हैं मेरे हिसाब से 48 दिन से पहले अबॉर्शन हो तो सबसे अच्छा है पर कभी-कभी शायद किसी महिला को पता ही न चले कि वह प्रिग्नेंट है इसलिए 10 सप्ता, 12 सप्ता या शायद 14 सप्ता की अनुमती होनी चाहिए पर आप 25 या 30 सप्ता के बाद अबॉर्शन की कोशिश नहीं कर सकते ये अच्छा नहीं है क्योंकि वह जिन्दा है, एक जिन्दा जीव है आपको ये समझना चाहिए धर्ती के सभी प्राणियों में से एक गर्भ, एक जीव के तौर पर सबसे बेचारा जीव है है ना अगर आप एक दो साल के बच्चे को भी नुकसान पहुचाने की कोशिश करेंगे तो वो काटेगा वो लड़ेगा, उसके पास कोई बचाव है एक गर्भ, पूरी तरह से आपकी दया पर जिंदा है आपको उसके साथ पूरी करणा के साथ बरताफ करना चाहिए अपनी सुविधा के कारण, आप जो चाहें वो नहीं कर सकते साथ ही क्या ये किसी दूसरे को ताइख करना चाहिए नहीं उस महिला को तै करना चाहिए इस बारे में कोई सवाल ही नहीं है पर साथ ही एक काईदा होना चाहिए कि इतने समय के भीतर ही ऐसा हो सकता है बच्चे के बड़े होने के बाद ये बताने वाली कई स्टेडीज मौझूद है कि बच्चे में मा के प्रती भावनाई भी होती है आप उस जीव को नहीं मारते जिसमें भावनाई हैं है न वो एक अलग अपराध है तो मेरे हिसाब से दोनों पक्ष हद पार कर देते हैं यही समस्या है आईए एक इंसानियत भारा और प्राक्टिकल तरीका अपनाए क्यूं? आप किसी चीज के साथ या खिलाफ क्यूं है? ये एक जीव का सवाल है, है न? हम इस जीव को कैसे संभालते हैं? मैं इस जीवन को कितने समान से संभालता हूँ? ऐसा हो रहा है ये कलिया, एक दिन पहले मुझे कुछ पता चला बताया गया है कि देश में पुरुष महिला अनुपात में सुधार हुआ है, बढ़ाई हो पर इस साथ ही महिलाओं की संख्या कम क्यूं थी? जो बच्चीया बाद में पैदा होती है कि क्यों उनके पास सोनोगराम नहीं होता बस बच्चा पैदा होता है और वो लड़की निकलती है एक आसान काम जो गावों में होता है वे बस धान के कुछ दाने उस बच्चे के मुँँ में डाल देते हैं वो दाने कहीं फस जाते हैं और बच्चा एक भयानक मौत मरता है सिर्फ इस लिए कि वो लड़की है तो अब अगर मैं पांच-छे महीने के गर्ब को खतम कर सकती हूँ तो दस महीने बाद क्यों नहीं जब बच्चा पैदा हो चुका है मैं कह रहा हूँ कि यह तर्क हद पार कर देगा आपको साफधान रहना होगा इसका साथ देने के लिए क्योंकि बाद में क्या होगा हमारे आज की काम कल क्या रूप ले लेंगे लोग उन्हें किस हद तक ले जाएंगे हमें इस पर ध्यान देना होगा क्योंकि मैं जो कह रहा हूँ वो कभी-कभी नहीं होता कुछ ही लोग पकड़े जाते हैं हजारों बच्चे मारे गए हैं क्योंकि अगर पांच दिन का बच्चा मर जाए तो लोग ये सोचेंगे कि बच्चे को कुछ हो गया था मौजुदा शिश्यु मृत्युदर है तो पर कितने प्रतिशत असल में शिश्यु हत्या है ये कोई नहीं जानता ठीक है तो हमें साफधानी रखनी होगी कि हम चाहते क्या है बात ये नहीं है कि ये बहतर है या वो जीवन को संभालने का एक इंसानियत भरा तरीका बहस जरूरी है है ना झाल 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 झाल